तो चलिए शूरू करते लेकिन शूरू करने से पहले अब चैनल सब्स्राइब कर दीजेगा और बेल आगर दबाना बद भूलेगा ताकि फॉरी तौर पर आपको नोटिक्केशन बेल जाएगा आपको अज़का लेसान अब फिंगर पिकिंग ठीक है तो बेसिक एक्सराइब को बता तेता हूं कि फिंगर प्लेसिंग कहां पि होगी और पहली जो एक्सराइब कैसे करें ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट है आपको कि फिंगर आपको कहां रखनी हैं स्ट्रिंग पे कौन सी फिंगर किस स्ट्रिंग के लिए होती है तो सबसे पहले थम से स्टार्ट करते हैं ठीक है तो जो थम है वह आपकी ऊपर की तीट स्ट्रिंग के लिए रहेगा ठीक है युण है? फिर जो बाकी की fingers है ठीक है, उनको कहाँ प्लेस करना है, ये भी देख रहते हैं तो आपको जी pinky finger है, वो किसी भी string में इस्तमाग नहीं होी, ठीक है ऐसे तो कोई रूल नहीं है कि ऐसा है कि आप ये pinky finger नहीं już कर सकते लेकिन मैं, as a beginner, जो आपको बताना है, वह important है कि आपको, जो रूल है, उसके हिसाब से बताऊ, वैसे तो कोई रूल नहीं होता, लेकिन फिर भी, ये फिंगर आपको यहाँ पे प्लेस करनी है, ठीक है, ताकि आपको support मिले, ठीक है, या फिर अगर आप ऐसे रखेंगे, तो आ इंडेक्स finger है, मिड्ल फिंगर है और, जो रिंग फिंगर है, उसको बाकी की तीन जो strings है, वहाँ पी उसकरना है, ठीक है, ठीक है, ठाम से उपर की ती और, ये नीचे की, ठीक है, तो और exercise क्या होगी, exercise जो होगी, वह यह है, आपको cord पकड़नी की जरूत नहीं है, आप ऐस आपको करना है जब तक आपकी स्पीड नहीं आ जाती है करना है इसके बाद भी जो जो चीज आपको करना है इसको माल लेता है पैटर्न कह लेजिए एक्सराइज माल लेजिए ठीक है तो आपको वार टू थ्री उपर के स्ट्रिंग्स पर तीन वारा फिर बार कर लेता है तो आप सॉंग भी कर सकते हैं फॉर एक्सांपल जदो अंबरा बरस्या पानी अटी दी खुश्बुवा अटी दी खुश्बुवा अटी दी खुश्बुवाई ठीक है तो चाहिए तो आप सॉंग प्ले कर सकते हैं और एक और इंपॉर्टिन चीज है ठीक है अब अगर सॉंग बजा रहे हैं तो उसके लिए और इंपॉर्टिन चीज है जैसे कि E मैनर है तो इसका जो बेस नोटे को शिक्स स्ट्रिंग होगा तो यह याद रखेगा जो अगर थम मार रहे हैं किसी भी जब सॉंग प्ले कर रहे हैं तो वह बेस नोटे पर पढ़ना बहुत जरूरी है पहला जुश्टो कहां वैसी यह मैनर का बेस नोट क्या है फिल्फ स्ट्रिंग बेस नोट बजना जरूरी है यह मैं आपको बता रहो है सांड अच्छा करता है इसलिए मैं बताया आपको आपको समझ में आगया हो ठीक है और आप वैसे खुद से भी कोई सा भी पैटर्न यूज कर सकते हैं ठीक है कि आपकी एक्सराइस के लिए सही होगा और वैसे तो को कोई लिमिटेशन नहीं होती है आपको से कोई भी पैटर्न किसी भी सॉंग पर अप्लाई कर सकते हैं आपको ठीक लग रहा है तो सिर्फ बिगनस के लिए था ठीक है तो मैं आगे और जो नेक्स बनाओंगा उसमें मैं आपको चार पांथ दो थीन सॉंग इसी तरह मैं और हाँ मुझे इस्ट्रागम पर फॉल्व कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप सर्च भी कर सकते हैं बैंक्रप्ट इटारिस के नाम से बाबाए